सो हेलो दोस्तों, welcome to the third video of our Sau Stopper series, जहां हमारा ऑब्जेक्टिव होता है ऐसे कंसेप्ट्स और ऐसे सम्स को कवर करना जो आप लोगों का बोर्ड्स में 100 ऑन 100 आने से रोक सकते हैं। आज हम लोग लेकर आए हैं आपके लिए दोस्तों Modulus Differentiation. सर जब भी क्लास 12 Board Exams में Modulus Differentiation का क्वेश्चंस आया है, मेजॉरिटी स्टूडेंट्स ने, if not all, ने रॉन्ग किया है, क्योंकि उनको ये नहीं पता कि सर मॉड्यूलस फंक्शंस का डिफरेंशिएशन करना कैसे है, ठीक है ना। इसी लाइट में दोस्तों आइए बात करते हैं इस रिगार्ड में। मान लीजिए दोस्तों आपका एक फंक्शन है मॉड एक्स, है ना, y equals to mod x। आपको बोला गया find dy by dx, मतलब मॉड x को डिफरेंशिएट करो with respect to x। Before we start the differentiation मित्रों, let me explain you something. And what is that sir? दोस्तों the thing is, दोस्तों the thing is, please listen very carefully कि मॉड एक्स का दो वैल्यूज होता है, ये अपने लोग सबको पता है। सर दो वैल्यूज? जी हाँ बिल्कुल। आज आप लोग सबको मालूम है कि मॉड एक्स एक्स होता है कब? अगर एक्स की value greater than equal to zero है। आज आप सोच के देखो ना, मान लो मॉड एक्स का काम क्या है, मॉड का काम क्या है, हर नेगेटिव चीज को पॉजिटिव करना, और अगर पॉजिटिव है तो उसको पॉजिटिव रहने देना। मान लीजिए एक्स जीरो है तो जीरो तो जीरो ही रहेगा, एक्स वन है तो मॉड में जाने के बाद भी वो वन ही रहेगा, मॉड वन इक्वल टू वन ही होगा। तो इसीलिए मैंने लिखा कि if x is greater than और इक्वल टू जीरो, मतलब x is positive और zero, it will be x only, मतलब mod x will be x only. But मान लीजिए x अगर नेगेटिव है, x की वैल्यू माइनस थ्री है, let's say x is equals to minus three, अब वो मॉड्यूलस के अंदर जाएगा तो मॉड्यूलस उसको पॉजिटिव बनाएगा, और मॉड्यूलस उसको पॉजिटिव बनाने के लिए एक नेगेटिव साइन देगा। तो यानी कि if x is negative, मैं बोल सकता हूं कि if x is less than zero then mod x is equals to minus x, correct? Minus x क्योंकि x को एक नेगेटिव साइन मिल जाएगा, so that it can, the ultimate result can be positive, correct? जैसे माइनस थ्री है तो मॉड माइनस थ्री थ्री हो गया, तो ये जो माइनस थ्री है वो एक्स है, इसको माइनस मिला तभी तो ये प्लस थ्री हुआ ना। सब परफेक्ट बात करते हो आप, सही है। सवाल ये है दोस्तों कि अब इसको डिफरेंशिएट कैसे करें, क्योंकि यहां पर तो अपने को ये नहीं दिया गया इस क्वेश्चन में कि भाई y equals to mod x है तो भाई ये बताओ कि कैसे होगा। अब सवाल ये है कि हम लोग को ये तो दिया हुआ नहीं है कि x is greater than zero, equal to zero और लेस देन जीरो, तो सर करे कैसे? मेरा क्वेश्चन आप लोग से ये है दोस्तों कि आप लोग ये तो पक्का समझ गए होंगे कि मॉड एक्स का अगर कुछ वैल्यूज नहीं दिया हुआ, इसका मतलब mod x can be both x as well as minus x. अगर greater than equal to zero x तो mod x is x, and अगर x लेस देन जीरो है तो it is minus x. Sir बिल्कुल सही कहते हो आप। What I am trying to come to is कि ऐसा और कहां होता है, ऐसा एक और फंक्शन है दुनिया में जिसका प्लस और माइनस दोनों वैल्यूज हो सकता है। क्या आप ऐसा नहीं लिख सकते? क्या आप ऐसा नहीं लिख सकते मॉड्यूलस एक्स की जगह आप रूट ओवर एक्स स्क्वायर नहीं लिख सकते आप?
हाँ सर लिख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर आप रूट ओवर एक्स स्क्वायर लिखो तो आप लोग सोच के देखो, x can be both plus x as well as minus x, x can be both plus as well as minus, क्योंकि minus x into minus x can also lead to x square, plus x into plus x can also lead to x square. Wow sir बात तो बिल्कुल सही है। अरे आप समझो ना, इसका जो आंसर है वो भी प्लस एक्स और माइनस एक्स दोनों हो सकता है। तो मैंने बस y को रीशेप किया। अब सर आपका स्ट्रेटेजी क्या है? अब दोस्तों मेरा स्ट्रेटेजी है बहुत बड़ा, बहुत सिंपल। वो क्या? वो ये कि एक्स स्क्वायर को वैसे ही रहने दो, इसको पावर में वन बाई टू लिखो। अब मैं d by d by d x निकालूंगा, और दोस्तों याद रखिएगा मैं एक्स स्क्वायर को एक टर्म की तरह ट्रीट करूंगा। अच्छा, anything to the power n क्या होता है? ये बात तो दोस्तों आप लोग को पता है ना कि d by d x of x the power n is equal to n into x the power n minus one. Yes और नो दोस्तों? सर पता है। तो कहने का मतलब ये है कि सिमिलरली आप यहां पर भी तो वही कर सकते हो, half into x square whole the power half minus one, यानी कि minus one by two. Perfect है सर? जी हाँ बिल्कुल परफेक्ट है। अभी सर सुनो, अभी सर सुनो, इसका मतलब क्या है? अगर कोई चीज का पावर नेगेटिव में है तो मतलब वो चीज को नीचे आ जाना चाहिए, मतलब मैं one by two x square लिख सकता हूं। अभी सुनिएगा डिफरेंशिएशन में यहाँ पे मैं कुछ और लिखूंगा, पहले आप सुनिए। एक्स स्क्वायर लिख सकता हूं और फिर पावर में वन बाई टू लिख दिया, माइनस था इसीलिए नीचे ले गया। अच्छा सुनिएगा, यहाँ पर बात अभी खत्म नहीं हुआ है, मैंने तो अभी x square to the power n का डिफरेंशिएशन किया, इस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन भी तो करेंगे ना आप। तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है? टू एक्स होता है सर, बिल्कुल होता है टू एक्स। तो देखो टू टू कट गया सर, बिल्कुल सही कहते हो आप। अब दोस्तों सवाल ये है कि d y by d x आपका कितना हुआ? It is equal to x by root over x square, क्योंकि पावर देखो ना वन बाई टू है तो रूट ओवर एक्स स्क्वायर मैं लिख सकता हूं, और रूट ओवर एक्स स्क्वायर क्या था? मॉड एक्स था। मॉड एक्स की जगह तो मैंने रूट ओवर एक्स स्क्वायर लिखा, तो मैं उसको वापस रिप्लेस कर देता हूं। ओ सो सो आप लोग को एक नया फॉर्मूला पता चला, और वो नया फॉर्मूला दोस्तों आप लोग को क्या पता चला? दोस्तों जो नया फॉर्मूला आप लोग को पता चला वो ये है कि if y is equals to mod x, if y is equals to mod x, then दोस्तों dy by dx is equals to x by, then dy by dx is equals to x by mod x। अच्छा ये बात है सर, जी हाँ सर, आप कह रहे हो कि इसको हम लोग यूज कर सकते हैं अब अगर exam में कोई Modulus बेस्ड Differentiation आया। एग्जैक्टली, इसीलिए तो आपको सिखाया। दोस्तों मैं एक बात और बताऊं आप लोग को, ये जो मैंने आप लोग को इतना बड़ा फ्लो दिखाया है, ये तो आप लोगों को ये समझाने के लिए कि modular differentiation of mod x, x by mod x क्या होता है। Exam में जब एप्लीकेशन आए, अगर ये क्वेश्चन आ गया तीन नंबर का तो आपको यही करना पड़ेगा, बट एक बड़ा क्वेश्चन में आपको मॉड्यूलर Differentiation भी करना पड़ा, तो आपको इतने स्टेप्स दिखाने की जरूरत नहीं, आप सीधा ये फॉर्मूला अप्लाई कर दो। ठीक है, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं एम एल अग्रवाल के एक्सरसाइज 5.13 का, ऐसे एक क्वेश्चन का। एम एल अग्रवाल के एक्सरसाइज 5.13 में एक बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है, ठीक है ना। मैं बता दूं क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट 8 है। अच्छा अब मेरे को नहीं पता आप कौन से एडिशन को यूज कर रहे हो, बट 3 पार्ट 8 के आसपास होगा, कहने का मतलब ये है, ठीक है ना। क्वेश्चन है कि y is equals to, दोस्तों ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन, क्वेश्चन है y is equals to x square log mod cos x, correct? जी हाँ सर करेक्ट। क्वेश्चन है find d square y by d x square, basically double derivative अपने को निकालना है, ठीक है। डबल डेरिवेटिव मतलब डिफरेंशिएशन का भी डिफरेंशिएशन करना है, ठीक है, वो कर देंगे। अभी आप लोग सुनिए दोस्तों, बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है ये, डिफरेंशिएशन प्रैक्टिस करना है तो कैसे सर, आइए मैं आप लोग को समझाता हूं। दोस्तों ध्यान से देखिए, y equals to x square log mod cos x है। अगर आपको इसको डिफरेंशिएट करना है, आप लोग सबसे पहले प्रोडक्ट रूल अप्लाई करोगे। प्रोडक्ट रूल जब आप अप्लाई करोगे तो आपका एक्स स्क्वायर तो एक तरफ रह जाएगा, सर रह गया एक्स स्क्वायर एक तरफ। अच्छा, अब आपको डिफरेंशिएट करना है लॉग मॉड कॉस एक्स को। अच्छा, आप सोचिए, फंक्शन बाय फंक्शन सोचिए, log of anything is one by that thing, इसका मतलब one by mod cos x, chain rule लग रहा है ना, लेकिन डिफरेंशिएशन खत्म नहीं हुआ है। इसका डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी तो खाली लॉगरिथमिक फंक्शन का डिफरेंशिएशन हुआ है। अब मॉड्यूलस कॉस एक्स का, modulus of anything is what, x by mod x, यानी कि मॉड्यूलस ऑफ कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, cos x by mod x, mod cos x. अभी भी बात खत्म नहीं हुआ है, अब तो मॉड्यूलस का डिफरेंशिएशन हुआ है, अब अंदर में जो कॉस फंक्शन है उसका भी डिफरेंशिएशन होगा, इनटू माइनस साइन एक्स। अच्छा, तो ये बात है सर, जी हाँ बिल्कुल सही बात है। और बताओ सर आप, अब अपने क्या करेंगे, plus log mod cos x plus log mod cos x और differentiation of x square, you guys know it very well कि सर टू एक्स होता है। परफेक्ट, जी हाँ सर। अभी सुनिएगा, अभी भी आप लोग को लग रहा है कि इतना इनफ है तो नहीं, सुनिएगा इसमें और कुछ सीखने का है। देखिए cos x into minus sin x minus cos x sin x और एक्स स्क्वायर, तो यानी कि मैं लिख सकता हूं minus x square cos x sin x, है ना, होल डिवाइडेड बाई, देखिए दोस्तों mod cos x into mod cos x. अब अगर मॉड और मॉड है, देखिए cos x क्या तो पॉजिटिव होगा तो दोनों पॉजिटिव होगा, नेगेटिव हुआ तो दोनों नेगेटिव होगा, चाहे नेगेटिव नेगेटिव हो या पॉजिटिव पॉजिटिव हो, मल्टीप्लीकेशन करके तो वो स्क्वायर में चला जाएगा, which will always be positive. तो इसको मैं लिख सकता हूं मॉड हटा के cos स्क्वायर x। अच्छा ये बात है सर, जी हाँ बिल्कुल। प्लस ये जो बाजू में लिखा हुआ है two x log cos x, ये ऐसे का ऐसे ही आप बैठा दीजिए। अब सर सवाल है नेक्स्ट, इसको और सॉल्व किया जा सकता है? हाँ किया जा सकता है, cos x by cos square x को काटा कुटी किया जा सकता है। तो यानी कि दोस्तों dy by d x आपका कितना हो गया, minus x square tan x. देखो कितना क्यूट लग रहा है, नहीं क्या? हाँ सर बिल्कुल लग तो रहा है, log mod cos x. Sir सवाल है आगे क्या करना है दोस्तों, आगे क्या करना है, इसको फिर डिफरेंशिएट करना है। और अगर आप लोग क्लैरिटी के साथ सोचो तो इसका डिफरेंशिएशन तो सिंपल ही है, इसमें फिर से आपको माथा लगाना पड़ेगा। देखिए d square y by d x square is equals to, देखिए माइनस कॉस स्क्वायर को रोके, d by d x of tan x कितना होता है, sec square x. Similarly plus करके टेन एक्स को रखें, मतलब प्रोडक्ट रूल लगा रहे हैं, और d by d x of x minus x square कितना होता है, माइनस टू एक्स। खत्म हो गया ये बात, खत्म, निकल जाइए यहां से, ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व। अब प्लस का साइन दीजिए। अब देखिए आप, अब आपको इसको होल्ड करना है टू एक्स को, और d by d x of log mod cos x करना है। D by d x of log mod cos x कैसे करेंगे, पहले तो लॉगरिथमिक फंक्शन का डिफरेंशिएशन, यानी कि one by mod cos x, फिर Modulus फंक्शन का डिफरेंशिएशन मतलब cos x by mod cos x, correct, and eventually फिर cos x का differentiation which will be equal to minus sin x। अब तो सर मजा आना चाहिए आप लोगों को करने में। अच्छा सुनिए, ये तो 2x को, ये तो जो 2x था हमारा, ये तो जो 2x था उसको कांस्टेंट रख के किया। अब हम लोग log mod cos x को भी तो कांस्टेंट रखेंगे सर, बिल्कुल रखना पड़ेगा। Log mod cos x को अगर कांस्टेंट रखे तो d by dx of 2x क्या होगा, 2 होगा। तो 2 को मैं सामने ही लिख दे रहा हूं, बाद में क्या ही लिखूंगा सर, बिल्कुल सही। अब बस दोस्तों अपने को सिंप्लीफिकेशन का मार्क्स मिलेगा, क्वेश्चन का डिफरेंशिएशन जितना करना था हो गया खत्म, ठीक है ना दोस्तों। तो यानी कि minus x square sec square x plus tan x minus two x यानी कि minus two x tan x. अच्छा इधर देखिए, इधर देखिए फिर से आप two x into cos x into minus sine x यानी कि minus two two x cos x sine x whole divided by, whole divided by cos square x again, ठीक है, और फिर plus two log mod cos x. अरे ये भी तो बच गया ना, तो ये भी तो लिखेंगे, हाँ सर लिखेंगे। अच्छा अब इधर देखिए, ये cos x cos x खत्म, तो यानी कि अल्टीमेट आंसर आपका कुछ इस तरह से आ रहा है, d square y by d x square. एक हद तक ही सिंप्लीफाई में टाइम वेस्ट करिएगा, ठीक है ना, बहुत ज्यादा हद तक सिंप्लीफाई करने का जरूरत नहीं है, थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन जरूरी है कि आंसर सिंपली दिखे टीचर को, है ना। Minus two x tan x हो गया ये, करेक्ट। अरे minus two x sine x by cos x तो minus two x tan x होगा ना सर, बिल्कुल, और plus two log, plus two log mod cos x. बस अब करना क्या है, minus two x tan x दो बार है तो minus four x tan x लिख देंगे उसको, और क्या। इससे ज्यादा सिंप्लीफिकेशन का ना हम लोगों को पैसा, आई मीन मार्क्स मिला है, और ना हम लोग वेस्ट करेंगे अपना टाइम उसमें। Minus four x tan x, बस ठीक है सर, इधर पे फुल मिल जाएगा आप लोग को, ठीक है ना। हाँ आप लोग के बुक्स में आंसर कोई और वर्जन में हो सकता है, but this will do the task for you. So my dear friends, ये था हमारा differentiation of modulus function along with a good sum, right? Okay.